चुनाव आयोग ने पश्चिम बंगाल के विधानजभा चुनाव की तारीख की घोशना कर दी है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितिनाथ ने दो मार्च को बंगाल में रैली की इसी के बाद सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें एक शक्स लोगों को नोट थमाता दिख रहा है दावा किया जा रहा है कि वीडियो में भाजपा कारेकरता लोगों को आदितिनाथ की रैली में शामिल होने के लिए पैसे बाट रहे हैं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता बीरेंद्र कुमार यादव ने दो मार्च को ये वीडियो ट्वीट करते हुए यही दावा किया ट्विटर यूजर अट दरेट सुधीर अंडर्सकोर वाइडीवी और कुछ फेसबुक यूजर्स ने भी यही दावा किया असल में ये वीडियो पुराना है इस वीडियो में एक जगे पर हमें एक व्यक्ति नजर आता है जिसकी टी-शेट पर पीछे लिखा है अब की बार 65 पार्ट पश्चिम बंगल में 294 सीटों के लिए मद्दान हो रहा है पैंसट का आकड़ा वहां कोई खास महत्व नहीं रखता है असल में ये भाजपा की कैंपेन का हिस्सा था मगर साल 2019 में जहारखन में 2019 में विधानसवा चुनाव हुए थे भाजपा ने अब की बार 65 पार का नार अगुबरतास की रैली में आने वाले लोगों को दो-दो-सो रुपए बांटे जा रहे थे आल्ट न्यूस स्वतंत रूप से इस दावे की पुष्टी नहीं कर सकता है लेकिन हां कम से कम इतना तो पक्का हो भी जाता है कि ये वीडियो बंगाल में योगी अधितनाथ की र अजय कर सकता है